फ़िल्म शुरू होती है और हमारे मेन कैरेक्टर कुकू और नैना को दिखाया जाता है, जो बचपन से ही एक दूसरे से प्यार करते हैं और जैसे जैसे ये लोग बड़े होते जाते हैं, इन दोनों का प्यार और भी गहरा होते जाता है। फिर बाद में कॉलेज हो जाने के बाद कुकू बहुत ही यूनिक तरीके से नैना को शादी के लिए प्रपोज करता है और नैना भी उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है। फिर हम देखते हैं कि इन दोनों की शादी होती है और शादी में इन दोनों की सारी फैमिलीज़ आई होती है। शादी में कुकू की फैमिली भी होती है जो इस फ़िल्म के दूसरे मेन कैरेक्टर्स है, यानी कुकू के पेरेंट्स और कुकू की बहन। कुकू के डैड का नाम होता है भीम और मॉम का नाम होता है गीता और उसकी जो बहन होती है उसका नाम होता है गिनी। खैर, फिर इनकी शादी हो जाती है और इसके बाद हमें पाँच साल के बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पाँच साल बाद कुकू और नैना कनाडा में रहते हैं। लेकिन शादी के पाँच साल हो जाने के बाद इन दोनों के बीच में अब पहले जैसा प्यार नहीं है, यहाँ तक कि अब ये दोनों एक दूसरे से दूरी बनाना चाहते हैं। ये दोनों एक दूसरे के साथ ज़्यादा बात भी नहीं करते और ज़्यादा टाइम स्पेंड भी नहीं करते। यहाँ तक कि इन दोनों की एनिवर्सरी होती है, एनिवर्सरी के दिन भी ये लोग एक दूसरे से बात नहीं करते, बल्कि आपस में ही झगड़ा कर लेते हैं। फिर झगड़ा करने के बाद ये दोनों डिसाइड करते हैं कि साथ में डिवोर्स लेने का, यानी अब इन दोनों की शादी पूरी तरह से टूटने वाली है। लेकिन कुकू कहता है कि हम डिवोर्स लेंगे, लेकिन थोड़ा समय रुक जाने के बाद, क्योंकि कुकू की बहन गिनी की शादी होने वाली होती है इंडिया में, इसलिए ये लोग शादी अटेंड करने के बाद ही डिवोर्स लेंगे। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि कुकू और नैना इंडिया आ जाते हैं कुकू की बहन गिनी की शादी अटेंड करने के लिए। फिर इसके बाद हमें कुकू की फैमिली का सीन दिखाया जाता है, जहाँ उसके पेरेंट्स एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। इन दोनों के बीच में मोहब्बत बहुत ही ज़्यादा होती है। ये देख के कुकू और नैना भी शर्मा जाते हैं और एक दूसरे के लिए ये लोग अफसोस भी करते हैं, क्योंकि इन दोनों के बीच भी पहले ऐसे ही प्यार हुआ करता था, लेकिन अब इन दोनों के बीच में वो प्यार नहीं है और ये दोनों डिवोर्स लेना चाहते हैं। फिर अगले दिन हम देखते हैं कि नैना को ऑफिस की तरफ से कॉल आता है, जहां उसे पता चलता है कि उसका प्रमोशन हो गया है और उसे न्यूयॉर्क जाना पड़ेगा जल्द ही। फिर इस पर नैना अपने हस्बैंड कुकू को बताती है कि मुझे न्यूयॉर्क जाना पड़ेगा, इसलिए तुम घर पर बता दो कि हम दोनों डिवोर्स लेने वाले हैं ताकि मैं अकेले न्यूयॉर्क चले जाऊँ। जिस पर कुकू कहता है कि मैं अभी घर वालों कैसे बताऊँ, पहले शादी हो जाने दो। जिस पर नैना कहती है कि शादी तक बहुत देर हो जाएगी, मुझे फ़ौरन न्यूयॉर्क जाना है क्योंकि ऑफिस वालों का अर्जेंट कॉल आया है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि रात में कुकू अपने फादर के पास आकर बैठता है डिवोर्स वाली बात करने के लिए। वो अपने फादर से डिवोर्स वाली बात करने के लिए दारू भी लेकर आता है ताकि दारू पीते पीते वो अपने डैड को पूरी बात बता सके। लेकिन दारू पीने के बाद नशे की हालत में कुकू अपनी बात रखता, उससे पहले उसके डैड यानी भीम ने ही अपनी बात रख दी और कुकू से कहते हैं कि वो उसकी मॉम से डिवोर्स लेना चाहते हैं, क्योंकि अब उसकी मॉम से उन्हें उतना प्यार नहीं है, इसलिए वो उनकी मॉम से डिवोर्स लेना चाहते हैं। उनकी मैरिड लाइफ ज़्यादा दिनों तक नहीं टिकेगी।
अपने डैड के मुँह से ये बात सुनकर कुकू बहुत ही ज़्यादा शौक में आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर तो वो अपने डिवोर्स की बात करने के लिए आया था, लेकिन अब उसे पता चल रहा है कि उसके पेरेंट्स का ही डिवोर्स होने वाला है। लेकिन आप लोग को यहाँ पर बता दो कि उसके मॉम को नहीं पता होता है कि उसके हस्बैंड डिवोर्स लेना चाहते हैं, यानी कुकू के सिर्फ़ फादर डिवोर्स लेना चाहते थे, ना कि उसके मॉम। खैर, नेक्स्ट मॉर्निंग जब कुकू सोकर उठता है और उसका पूरा नशा उतर जाता है तो अगले सीन में हम देखते हैं कि उसके डैड कुकू को लेकर जाते हैं एक थिएटर में। थिएटर में एक फ़िल्म चल रही होती है। जब हम देखते हैं कि ये दोनों थिएटर में जाकर बैठते हैं तो वहाँ पर एक महिला भी आ जाती है। दोस्तों, ये महिला का नाम मीरा होता है और ये कुकू की टीचर हुआ करती थी। फिर यहाँ कुकू के डैड यानी भीम बताते हैं कि उनका और मीरा का दोनों का अफेयर चल रहा है और दोनों एक दूसरे से प्यार भी करते हैं। और भीम बताते हैं कि इसलिए वो उसकी मॉम को छोड़कर मीरा के साथ रहना चाहता है। ये सब सुनकर कुकू को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और कुकू वहाँ से उठकर चला जाता है। अब कुकू और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है क्योंकि एक तरफ़ उसकी खुद की शादी टूट रही होती है और दूसरी तरफ़ उसके पेरेंट्स भी अब साथ में नहीं रहना चाहते, यानी वो और भी ज़्यादा मुसीबत में फंस जाता है जिसका सॉल्यूशन उसके पास नहीं होता। खैर, अगले सीन में हम देखते हैं कि जब कुकू अपने पेरेंट्स को अपने डिवोर्स की बात नहीं बता पाता तो नैना खुद जाकर कुकू की मॉम को अपने डिवोर्स की बात बता देती है, जिस पर हम देखते हैं कि इनकी फैमिली की मीटिंग होती है जहाँ पर कुकू, नैना और उसकी मॉम होती है। यहाँ पर कुकू की मॉम बताती है कि शादी में ऐसे लड़ाई झगड़ा होते रहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि दो हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे से डिवोर्स ले ले और हमेशा के लिए अलग हो जाए। वो ये सब इन्हें बात बता रही होती, तभी हम देखते हैं कि इनकी मीटिंग में जुड़ जाते हैं इनके हस्बैंड भीम यानी कुकू के फादर। जब भीम वहाँ पर आते हैं तो गीता उनसे कहती है कि तुम अपने बच्चों को समझाओ, देखो ये लोग डिवोर्स ले रहे हैं और उन्हें बताओ कि हमारे बीच में भी कितनी लड़ाइयाँ झगड़ा हो चुका है, लेकिन क्या हमने अभी तक डिवोर्स लिया है। जिस पर भीम थोड़ा चौंक जाते हैं, फिर बाद में वो कुकू और नैना को समझाने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि देखो बेटा, हस्बैंड और वाइफ में लड़ाइयाँ होती रहती है, लेकिन तुम लोग डिवोर्स मत लो, एक दूसरे से बर्दाश्त करो और एक दूसरे से प्यार करो। जब अपने डैड की बात सुनता है कुकू तो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो गुस्से में उठता है और अपने डैड से कहता है कि डैड तुम ये बात तो मत बोलो क्योंकि तुम खुद मॉम से डिवोर्स लेना चाहते हो और तुम्हारा खुद एक औरत के साथ अफेयर चल रहा है। और दोस्तों जब ये बात उसकी मॉम यानी गीता को पता चलती है तो वो बहुत ही ज़्यादा टूट जाती है और वहीं पर खड़े होकर रोने लगती है, क्योंकि ये सारी बात उसकी मॉम को नहीं पता होता। उसकी मॉम को नहीं पता होता कि उसका हस्बैंड उसके साथ डिवोर्स लेना चाहता है और उसका अफेयर भी चल रहा है। तो जब उसकी मॉम रोना शुरू कर देती है और कुकू को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है तो भीम वहीं पर हार्ट अटैक का नाटक करता है ताकि उसे इन सब के सवालों का जवाब ना देना पड़े। जब वो हार्ट अटैक का नाटक करता है तो उसकी फैमिली बहुत ज़्यादा कंसल्ट हो जाती है और उसे फटाफट हॉस्पिटल में लेकर जाते हैं। लेकिन आप लोगों को बता दूँ कि यहाँ किसी को नहीं पता चलता कि भीम ने एक झूठा हार्ट अटैक का नाटक किया है। सबको लगता है कि उन्हें सही में हार्ट अटैक आया है और सारे लोग परेशान होते हैं। खैर फिर बाद में कुकू भी अपने डैड के पास आता है और उनसे माफ़ी माँगता है, कहता है कि मुझे इस तरह आप पर चिल्लाना नहीं चाहिए था, मेरी वजह से ही आपको हार्ट अटैक आया है। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि डॉक्टर भी भीम को यानी कुकू के फादर को डिस्चार्ज कर देते हैं और घर जाने की परमिशन दे देते हैं। और घर पर आने के बाद हम देखते हैं नैना भी अपना न्यूयॉर्क वाला ऑफ़र ठुकरा देती है और अपने ऑफ़िस वालों से कहती है कि यहाँ पर घर पर बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है, इसलिए वो अपने घर वालों को छोड़कर न्यूयॉर्क नहीं आएगी। और दूसरी तरफ़ भीम और गीता की दूरियाँ भी बढ़ जाती है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि गीता अपने हस्बैंड भीम से कहती है कि तुम्हारी जो गर्लफ्रेंड मीरा है, मैं उससे मिलना चाहती हूँ, मुझे उससे कुछ बात करनी है। फिर अगले दिन हम देखते हैं कि ये लोग मीरा को एक मंदिर में बुलाते हैं जहाँ पर ये पूरी फैमिली होती है और मीरा होती है। फिर तभी इन दोनों के बीच में बात होती है, यानी गीता और मीरा के बीच में बात होती है, जहाँ गीता सबके सामने ही मीरा से कहती है कि मैं अपने हस्बैंड को छोड़ने के लिए तैयार हूँ, अगर तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो तो मैं तुम दोनों के बीच में कांटा नहीं बनना चाहती, तुम मेरे हस्बैंड को लेकर जा सकती हो। और मेरी बेटी गिनी की शादी हो जाने के बाद हम दोनों एक दूसरे से ऑफिशियली डिवोर्स भी ले लेंगे। फिर इसके बाद गीता अपनी बात वापस से कंटिन्यू करती है और कहती है कि हाँ, अगर तुम मेरे हस्बैंड के साथ रहना चाहती हो तो तुम्हें कुछ काम करने पड़ेंगे, तुम्हें मेरे हस्बैंड को टाइम टू टाइम दवाई देना पड़ेगा और उन्हें सुबह उठते ही नाश्ता भी देना पड़ेगा और वो हमेशा गर्म रोटी ही खाते हैं, उन्हें ठंडी रोटी ये सब पसंद नहीं है। और ये सब बात बोलकर गीता वहाँ से उठकर चली जाती है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि उसी रात भीम अपना सामान लेकर मीरा के घर पर पहुँच जाते हैं उसके साथ रहने के लिए, लेकिन मीरा भीम को मना कर देती है साथ में रहने के लिए और कहती है कि मैं एक इंडिपेंडेंट वुमेन हूँ, मैं बहुत पहले से ही अकेले रहती हूँ और मुझे अकेला रहना पसंद है, मैं किसी और के वजह से अपना शेड्यूल चेंज नहीं कर सकती और अपना रहन सहन चेंज नहीं कर सकती, मैं तुम्हें टाइम टू टाइम खाना नहीं दे पाऊंगी और तुम्हें गर्म रोटी बनाकर नहीं दे पाऊंगी, इसलिए हम दोनों का साथ में रहना सही नहीं है। और जिस तरह से तुम्हारी वाइफ ने आज बात की थी, मुझे लगता है कि वो तुम्हारे लिए डिजर्विंग है, वो तुमसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है, इसलिए तुम दोनों साथ में रहो। फिर हम देखते हैं कि वहाँ से मीरा अपने घर में चली जाती है और भीम को अपने घर में आने भी नहीं देती। भीम अपना सामान लेकर ही वहां से निकल जाता है। मीनवाइल आज मंदिर में जो कुछ हुआ उसकी वजह से कुकू और नैना पहले से ही अपसेट थे, इसलिए घर में आने के बाद इन दोनों के बीच में भी लड़ाइयाँ शुरू हो जाती है। इन दोनों के बीच में बहुत ही ज़्यादा गहरी वाली लड़ाई होती है। ये दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाते हैं, एक दूसरे को ताना मारते हैं और कहते हैं कि हमारी शादी खराब हुई है तो सिर्फ तुम्हारी वजह से, यानी ये दोनों एक दूसरे को भी ब्लेम करते हैं। तभी कुकू के डैड यानी भीम का फोन आता है और अपने बेटे को बुलाते हैं। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि रोड के किनारे भीम अपना सामान लेकर बैठे और वहीं पर कुकू आता है। तो कुकू जब पूछता है कि आप यहाँ पर क्यों बैठे हैं, इस पर उसके डैड कहते हैं कि मैं मीरा के घर गया ही नहीं और मुझे अभी रियलाइज़ हो रहा है कि मैं तुम्हारी मॉम से कितना प्यार करता हूँ, इसलिए मेरी हिम्मत नहीं हो रही है तुम्हारी मॉम को छोड़ने के लिए और मीरा के पास जाने के लिए, इसलिए मैं यहीं पर आके बैठ गया क्योंकि मैं घर पे भी वापस नहीं आ सकता क्योंकि तुम्हारी मॉम मुझसे बहुत ही ज़्यादा नाराज़ है। ये बात सुनकर कुकू बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है कि डैड आप टेंशन मत लो, मॉम को मैं मना लूँगा, आप दोनों बस एक दूसरे के साथ वापस से मिल जाओ, एक दूसरे के साथ वापस से हँसी खुशी रहना शुरू कर दो। यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ, भीम अपने बेटे कुकू से झूठ बोलते हैं और उसे नहीं बताते कि वो मीरा के घर पर गए थे और मीरा ने ही घर से भगाया था। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि घर पर आने के बाद कुकू अपनी मॉम गीता को समझाता है और कहता है कि डैड अब सुधर गए हैं, डैड मीरा के साथ नहीं बल्कि आपके साथ रहना चाहते हैं। फिर हम देखते हैं कि भीम भी अपनी वाइफ गीता से माफ़ी मांगते हैं और गीता भी अपने हस्बैंड भीम को माफ़ कर देती है। फिर गीता बताती है कि इनकी जो दो तीन दिन में एनिवर्सरी आने वाली है, उनकी बेटी गिनी इनकी एनिवर्सरी पे इनकी दोबारा से शादी करवाना चाहती है, इसलिए हम दोबारा से शादी करेंगे, नए वचन और अपनी लाइफ की नई शुरुआत करेंगे। यानी इनकी जो शादी होने वाली है इसमें गीता और भीम दोनों साथ में दोबारा फेरे लेंगे और दोबारा नई शुरुआत करेंगे। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि इन दोनों की शादी हो रही होती है दोबारा और सब बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तभी कुकू और उसका दोस्त ये दोनों मिलकर एक प्लान बनाते हैं। ये दोनों मीरा को कॉल करते हैं और उसे जलाने की कोशिश करते हैं। वीडियो कॉल में ये लोग मीरा से कहते हैं कि देखो मेरे फादर ने मेरी मॉम को चुना है ना कि आपको, जिस पर मीरा हंसती है और कहती है कि असल में तुम्हारे फादर ने मुझे नहीं ठुकराया बल्कि मैंने ही तुम्हारे फादर को ठुकरा दिया। वो मेरे घर पर आए थे रहने के लिए, लेकिन मैंने तुम्हारे फादर को अपने घर पे से भगा दिया क्योंकि मैं उनके साथ नहीं रहना चाहती थी और तुम्हारे फादर के पास कोई रास्ता नहीं था, इसलिए वो वापस घर पर आ गए हैं। और यहाँ पर मीरा एक और एक और बात बता देती है, कहती है कि तुम्हारे फादर ने हार्ट अटैक का झूठा नाटक किया था, उन्हें कोई भी हार्ट अटैक नहीं आया था। फिर मीरा की सारी बात सुनकर कुकू को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और उसे रियलाइज़ होता है कि उसका बाप कितना बड़ा कमीना और झूठा है, इसलिए वो गुस्से में आता है मंडप में और अपने मॉम डैड की शादी रुकवा देता है और अपने मॉम को सारी बात बता देता है और वहीं पर सबके सामने ही अपने डैड को बहुत बुरा भला कहता है और सबके सामने ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता भी है। फिर वहाँ पर जब तमाशा हो जाता है, शादी टूट जाती है, लोग अपने घर पर दोबारा आ जाते हैं। फिर बाद में गीता भी अपने हस्बैंड के साथ दूर हो जाती है और अपने हाथ में से रिंग निकाल देती है क्योंकि उसे अब भीम के साथ कोई भी रिश्ता नहीं रखना होता है। और रही बात कुकू और नैना की, इन दोनों के बीच में तो पहले से ही प्रॉब्लम्स थी, इसलिए नैना भी कुकू के घर छोड़कर अपने घर चली जाती है। यानी एक हिसाब से अब इन चारों की लाइफ पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है, बर्बाद हो जाती है, क्योंकि कुकू और नैना भी अलग हो जाते हैं और गीता और भीम इन दोनों के बीच में बातचीत बंद हो जाती है और ये दोनों भी एक दूसरे से अलग होने ही वाले होते हैं। फिर ऐसे ही ये चारों लोग एक दूसरे के बिना थोड़ा समय गुजारते हैं और इन सबको रियलाइज़ भी होता है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि ये चारों लोग कोर्ट में जमा होते हैं, जहां पर ये चारों एक दूसरे से डिवोर्स लेने के लिए आए होते हैं। यहाँ पर गीता और भीम दोनों एक दूसरे को डिवोर्स दे देते हैं, लेकिन जज अपना फैसला सुनाता है और कहता है कि मैं तुम दोनों को पाँच महीने का टाइम दे रहा हूँ, तुम लोग पाँच महीना साथ में रहो, अगर फिर भी कुछ नहीं हुआ तो मैं तुम दोनों को डिवोर्स दिला दूंगा। फिर डिवोर्स लेने का अगला नंबर आता है कुकू और नैना का। तो नैना उठती है डिवोर्स लेने के लिए, लेकिन कुकू भी उठता है और उसे रोकता है, कहता है कि मैं तुमसे डिवोर्स नहीं लेना चाहता, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। फिर हम देखते हैं कि इन दोनों के बीच में एक इमोशनल सीन होता है और कुकू वापस से नैना को अपने कॉलेज वाले तरीके की तरह वापस से प्रपोज करता है शादी का, यानी उसे मनाने की कोशिश करता है। फिर हम देखते हैं कि नैना कोर्ट में ही कुकू की बात मान जाती है और उसे हक करती है, यानी अब ये इन ये दोनों वापस से एक दूसरे से प्यार करने लग जाते हैं और ये दोनों अब डिवोर्स नहीं लेते। फिर इसके बाद वाला सीन हमें दिखाया जाता है कि नैना और कुकू दोनों एक दूसरे से वापस मिल चुके हैं, दोनों के बीच में वापस से प्यार जाग चुका है और ये लोग जा रहे हैं न्यूयॉर्क, क्योंकि नैना को अपने ऑफिस के लिए न्यूयॉर्क जाना होता है। और रही बात गीता और भीम की, तो भीम अपने बेटे कुकू से कहता है कि तुम हम दोनों की टेंशन मत लो, मैंने इससे पहले भी तुम्हारी मॉम को मनाया है और पटाया है, मैं इस पाँच महीने के टाइम में भी तुम्हारी मॉम को मना लूँगा और हम दोनों वापस से एक दूसरे के साथ रहना शुरू कर देंगे, जिस पर कुकू भी खुश हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। तो दोस्तों ये थी पूरी फिल्म की कहानी। आप लोगों को इस फिल्म की कहानी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, अलविदा।